नमस्कार दोस्तों, Mayanagri में आपका स्वागत है। हाजिर हूं मैं बॉलीवुड की एक अनसुनी कहानी के साथ। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Hindi cinema की दिग्गज अभिनेत्रियों में शामिल Actress Mumtaz ने अपनी एक्टिंग की वजह से लाखों दिलों पर राज किया है। हाल ही में उन्होंने dev anand से जुड़े किस्से शेयर किए हैं। इसके साथ ही उन्होंने बताया है कि उन्होंने dev anand को आखिरी समय में देखने से क्यों मना कर दिया था। साथ ही एक्ट्रेस ने एक फिल्म में बहन का किरदार निभाने से भी मना कर दिया था। Hindi cinema की दिग्गज अभिनेत्रियों में से एक Mumtaz ने अपनी एक्टिंग से सालों तक फैंस के दिलों पर राज किया है। आज भी दुनिया भर में उनके लाखों चाहने वाले मौजूद हैं। साठ और सत्तर के दशक की बेस्ट अभिनेत्रियों में शामिल Mumtaz का उस समय हर कोई दीवाना था। अब हाल ही में उन्होंने dev anand से जुड़े कई किस्से शेयर किए हैं। बता दें कि Mumtaz ने दिवंगत अभिनेता dev anand के साथ तेरे मेरे सपने, हरे राम हरे कृष्णा जैसी कई फिल्मों में काम किया था। देव साहब के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि जिस तरह से वो चलते थे, अपना सिर हिलाते थे, मुझे नहीं लगता कि इस पीढ़ी के लोग इसे आगे बढ़ा सकते हैं। उनका अपना एक व्यक्तित्व था और लोगों ने उसे स्वीकार किया और उन पर प्यार बरसाया। Actress Mumtaz ने एक किस्सा शेयर किया। एक्ट्रेस को devanand के साथ पहली फिल्म में पति पत्नी के रूप में दिखाया गया था, लेकिन जब devanand ने अपनी दूसरी फिल्म के लिए उनसे संपर्क किया तो उन्हें कुछ आपत्तियां थीं। Actress Mumtaz ने बताया कि वो हरे राम हरे कृष्णा के लिए मुझसे मिलने घर आए और मुझे फिल्म की कहानी सुनाई थी। वो चाहते थे कि मैं उस फिल्म में उनकी बहन का किरदार निभाऊं। इसके बाद मैंने सोचा कि पहली फिल्म में एक शादीशुदा जोड़े का किरदार निभाने के बाद अगर हम अपनी दूसरी फिल्म में भाई बहन का किरदार निभाएंगे तो क्या यह अजीब नहीं लगेगा। इसलिए मैंने उनकी बहन की भूमिका निभाने से मना कर दिया और उसकी जगह एक्ट्रेस की भूमिका निभाने की पेशकश की। इसके बाद देव साहब ने मुझसे कहा कि फिल्म में बहन का रोल काफी बड़ा है और मुझको इसको नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन मैं नहीं मानी। पहली फिल्म तेरे मेरे सपने में हमारी जोड़ी को काफी पसंद किया गया और देव साहब भी इस बात से सहमत हो गए थे। इसके बाद उन्होंने मुझे वो भूमिका चुनने दी जो मैं फिल्म में निभाना चाहती थी। अभिनेता के साथ अपने व्यक्तिगत संबंधों के बारे में बात करते हुए Mumtaz ने बताया कि देव साहब मुझसे बहुत प्यार करते थे। मैं देव साहब के बहुत करीब थी और वो मुझे मुमजी कहकर बुलाया करते थे। देव साहब अक्सर शूट के दौरान मुझे अपना स्कार्फ चुनने के लिए कहते थे। मुझे ये देखकर गर्व होता था कि देव साहब मेरी पसंद को महत्व दे रहे हैं। इसके साथ ही Actress Mumtaz ने यह भी बताया कि उन्होंने devanand के निधन के समय उनका चेहरा देखने से क्यों इनकार कर दिया था। इस बारे में बात करते हुए एक्ट्रेस ने बताया कि अफसोस की बात यह है कि मैं जहां रहती हूं वहीं से कुछ दूरी पर उनका होटल था जहां उनका निधन हुआ था। कई लोग आए और कहा कि उनको देख लीजिए, लेकिन मैंने मना कर दिया। मैं अपने दिल और दिमाग में उन्हें सदाबहार देव साहब के रूप में चाहती थी। उन्हें वैसा देखना मुझसे नहीं बर्दाश्त होता, इसलिए मैंने उन्हें नहीं देखा। तो दोस्तों, कैसी लगी ये दिलचस्प जानकारी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। फिर हाजिर रहूंगा ऐसी ही एक दिलचस्प जानकारी के साथ। बने रहिए Mayanagri के साथ। नमस्कार।